Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे इस चैनल पर, जहां हम बातें करते हैं फैशन, ब्यूटी, लाइफस्टाइल, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो दोस्तों हरे कृष्णा, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और स्वस्थ भी हूँ। तो जैसे कि शिवरात्रि सीरीज चल रही है, इसमें मैंने आपको बताया कि हमें शंकर जी और माँ पार्वती जी का विवाह कराना है या नहीं कराना है, और हमें शिवरात्रि मनाने किस तरीके से है। उसके अगले वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि हम सुबह में शिवालय जाके विधान के साथ पूजन कैसे करें। क्योंकि शिवालयों में होता क्या है, भीड़ बहुत होती है, कोई किसी को बताता तो है नहीं, कुछ लोग जानते हैं, कुछ लोग नहीं जानते। कुछ हमारी नई बच्चियां हैं जो शुरुआत कर रही हैं नई नई पूजा की, तो उन्हें बड़ी क्यूरियोसिटी होती है। तो इस तरीके से मैंने बहुत सारी चीज़ें जो है वो आप लोगों के साथ डिस्कस की, और आज हम डिस्कस करेंगे कि अब हमें घर में पूजन कैसे करना है, वो मॉर्निंग से लेके, और ये पूजन जो इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूँगी ये सुबह से लेके शाम तक की विधि है, ठीक है। शिवरात्रि का महापर्व और इसमें सबसे महत्वपूर्ण पूजा जो होती है वो होती है रात्रि के चार पहर की, क्योंकि इसे हम शिवरात्रि कहते हैं और शिव जी की पूजा हम रात में करते हैं, तो रात्रि के चार पहर बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन कुछ भाई बहन हमारे ऐसे जो दिन रात में नहीं जग पाते, नहीं उनसे हो पाता, तो हम दिन में कैसे पूजा करें। और ये विधि उनके लिए ही नहीं है जो रात में पूजा करेंगे, ये उनके लिए भी है जो दिन में पूजा कर रहे हैं, और जो रात में पूजा करेंगे वो भी इस विधि को फॉलो करेंगे। तो हमें घर में पूजा कैसे करनी है, सबसे पहले जैसे कि शिवरात्रि वाले दिन हम उठे, दैनिक क्रिया से निवृत्त हुए, उसके बाद शिवालय गए, शिवालय से हम घर आ गए। अब घर में हम पूजा कैसे करेंगे, हमें सबसे पहले तो मंदिर की सफाई कर लेनी है। जो भी थोड़ा बहुत मान लीजिए सामान इधर उधर है, फैला है, उसको हम साफ करके समेट लेंगे। ज़मीन में हम एक चौकी लगाएंगे। आपके पास चौकी अगर नहीं है तो आप, जैसे बहुत से लोग होते हैं बोलते हैं दीदी हमारे पास चौकी नहीं है, हम क्या करें, चौकी नहीं है तो आप ज़मीन में सबसे पहले चावल बिछा दीजिए, उसके ऊपर एक कपड़ा बिछा लीजिए, ठीक, और उस पर आप अपने भगवान जी की स्थापना कर सकते हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सुबह में आपको पूजा कैसे करनी है, आपके पास अगर शिवलिंग है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो इनका निर्माण कर लें सुबह में। ये सुबह की पूजा का एक महत्वपूर्ण पाठ है। कैसे आप जो शिवलिंग का निर्माण है उसे आप काली मिट्टी से कर सकते हैं। मेरे पास बहुत सारे लोग कमेंट आया था, दीदी क्या बर्फ़ से कर सकते हैं? देखिए ये पूजा पाठ है, ये कोई मजाक नहीं है कि हम बर्फ़ से कर लेंगे या हम बर्फ़ फ्रिज में जमाएंगे, दो कटोरी रखेंगे और शिवलिंग बना लेंगे। नहीं, आपको पूरे दिन पूजा करनी है, उसी शिवलिंग के साथ आपको रात्रि में भी पूजा करनी है। तो आपके बर्फ़ के शिवलिंग तो बचेंगे ही नहीं, एक दो घंटे बाद वो पिघल जाएंगे। तो आप शिवलिंग का निर्माण मिट्टी से करें, ठीक है। काली मिट्टी ले लें, गमले में जो मिट्टी निकलती है आप उससे शिवलिंग का निर्माण कर लें। और माता गौरी का निर्माण जो है, या तो आपको गाय का शुद्ध गोबर मिल जाए, ध्यान रखिएगा गाय का ही गोबर हो फिर, और नहीं मिल पाता है तो आप हल्दी से भी माता गौरी की जो है वो निर्माण कर सकते हैं।
गणेश जी का विग्रह है, बहुत अच्छी बात है। किसी कारणवश अगर नहीं है तो आप शिपाड़ी में कलावा बांध कर या पीले रंग का सूत बांध कर गणेश जी का निर्माण कर सकते हैं। अब बहुत सारे लोगों का कमेंट आएगा कि दीदी हमारे पास शिव परिवार की फ़ोटो है। नहीं, फ़ोटो तो है, अच्छी बात है, आप फ़ोटो को पीछे रखिएगा मंदिर में, जैसे आपने नीचे चौकी है तो चौकी पर कपड़ा बिछा लीजिएगा, चौकी नहीं है तो चौकी के नीचे ज़मीन में चावल बिछा के फिर कपड़ा बिछाइएगा, ठीक है। इस तरीके से आप स्थान को तैयार करिएगा, पहले साफ़ कर लीजिएगा। चौकी की स्थिति मैंने बता दी, ना चौकी होने की स्थिति बता दी। ज़्यादातर चौकी होती है तो हम आगे की तरफ चलते हैं। आपको चौकी पे एक जो है वो पीले रंग का कपड़ा लगा लेना है। उसके चारों कोने पर अगर संभव हो सके आपको केले के पत्ते कहीं से मिल जाएं तो ज़रूर लगाएं। नहीं मिल पाते हैं, आम के पत्ते मिल जाते हैं, आम के बांध लीजिएगा, पान के मिल जाते हैं, पान के रख लीजिएगा चारों कोने पे, ठीक है। कहने का मतलब हम एक चौकोर मंडप टाइप का तैयार करेंगे, ठीक है ना, जैसे मंड बोलते हैं वो तैयार करेंगे। तो उसमें आप सभी पत्ते वत्ते अपने लगा के तैयार उसे कर लें। और उसके बाद आप पीछे अगर शिव परिवार का आपके पास फ़ोटो है तो उसको रख लें और आगे की तरफ एक अष्टदल कमल बना के शिवलिंग की स्थापना करें। शिवलिंग की स्थापना कैसे करनी है मैंने आपको बताया कि इनका निर्माण कर लें और स्थापना कर लें। अगर आपके पास ऑलरेडी शिवलिंग घर के अंदर है, जैसे कि हमारे पास है, आपने वीडियो में देखा होगा, अगर शिवलिंग है तो फिर आप सीधा उनको रख के पूजन कर लें। जैसे कि मेरे पास शिव परिवार की फ़ोटो नहीं है, माता पार्वती साक्षात हैं, श्री विष्णु जो है कह रही हूँ विष्णु जी, श्री गणेश जी हैं और भगवान शिव हैं, तो मैं इनका विग्रह रख के आगे शिवलिंग ज़रूर रखते हैं। फिर हम शिवलिंग को जो है वो पूजन करते हैं। पूजन कैसे करना है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया, आपने देवताओं की स्थापना कर ली। अब आप सर्वप्रथम गणेश जी का आवाहन करेंगे, ठीक। गणेश जी का आवाहन करने के बाद हम एक पानी का भरा हुआ कलश रखेंगे। हमें ये हम पूरे संपूर्ण कलश की स्थापना नहीं करनी है इस समय, हमें गणेश जी का आवाहन करना है, गणेश जी का पूजन करना है और एक कलश की करनी है स्थापना, जिसमें हमें सिर्फ जल, गंगा जल डाल के मंदिर के अंदर रख देना, उसमें थोड़ा सा पुष्प भी डाल दें और माँ पार्वती, भगवान शिव, इनके विधान के साथ पूजन करें। जैसे कि आपने मिट्टी से बनाए हैं तो आप उन शिवलिंग को थोड़ा सा सुखा लीजिए, उसके बाद आप दुर्वा की सहायता से सर्वप्रथम गणेश जी का स्नान कराइए, बेलपत्र की सहायता से भगवान शिवलिंग का जो स्नान है वो कराइए, माँ गौरी का स्नान आप गुड़हल के फूल के द्वारा कराइए, गुड़हल का फूल बहुत प्रिय है। उसके बाद गणेश जी को सिंदूर चढ़ता है, उन्हें सिंदूर चढ़ाएं, अक्षत चढ़ाएं, सफ़ेद तिल चढ़ाएं और उसके बाद लाल रंग के गुड़हल के फूल अगर मिल जाते हैं तो वो उन्हें ज़रूर पड़ा चढ़ाएं। गणेश जी को लाल रंग का पुष्प बहुत प्रिय है। उसके बाद माँ गौरी का पूजन करना, ध्यान रखिएगा डायरेक्ट शिव जी का पूजन नहीं होगा। उसके बाद विधान के साथ आप माँ गौरी का पूजन करेंगे। उनको जैसे कि आपने स्नान कराया, श्रृंगार कराया, चुनरी चढ़ाई, थोड़ी सी श्रृंगार की सामग्री जो आप मंदिर से आधी बचा के लाएंगे वो चढ़ा दीजिए। और इस तरीके से लाल रंग के पुष्प चढ़ा के, माला चढ़ा के आप जो है माँ गौरी का पूजन कर लीजिए। और चुन्नी से उनका जो है ढककर उनका मुख जो है वो रखिए, अगर संभव हो सके। शिला है तो शिला पर भी एक लाल कपड़ा डालकर पूजा करने का उनको ढककर रख दीजिए। इसी विधि से आप शंकर जी का पूजन करेंगे, कहने का मतलब शिवलिंग का पूजन करेंगे। ये पूजन करने के बाद आपको जो भी जप करना है, ठीक है, आप महामृत्युंजय का जप कर रहे हैं, ओम नमः शिवाय का जप कर रहे हैं, जो भी जप करना है आप अपना जप कर लीजिए। आपने जो व्रत का संकल्प लिया उसको उसी स्थान पर रख दीजिए, भगवान जी की आरती कर लीजिए और जो भोग आपने फलहार वगैरह मिठाई वगैरह बनाई है वो ईश्वर को समर्पित कर दीजिए, ठीक है। और पूरे दिन जो है वो इसी प्रकार से आप अपने दिन को व्यतीत करिए। आप फल वगैरह खा सकते हैं, हम्म, आप दिन में मिठाई वगैरह खा सकते हैं। अगर एक आप दोनों समय नमक खाते हैं तो नमक ले सकते हैं, वैसे कोशिश करें कि ना ही लें, बहुत अच्छी बात है। शरीर क्षमतावान नहीं है तो ले सकते हैं, कोई बड़ी ऐसी समस्या भी नहीं। क्योंकि जब शरीर दुर्लभ हो जाता है तो ईश्वर भी हमारी समस्याओं को समझ रहे होते हैं। इस प्रकार से आप सुबह में अपनी जो है पूजा घर के अंदर जो है वो पूर्ण कर लेंगे। उसके बाद बहुत सारे लोग इस दिन रुद्र अभिषेक का आयोजन भी करते हैं। अगर आप वो आयोजन करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। शिवालय में चाहें तो शिवालय में भी रुद्र अभिषेक करवा सकते हैं, घर में करना चाहें तो घर में भी कर सकते हैं। वीडियो अपलोड है चैनल पे, आप उसे चेक कर लीजिएगा। इसके बाद फिर आपने क्या करना है, दोपहर में अगर आपने कोई भोजन वगैरह अपने लिए बनाया है या नहीं भी बनाया है तो दोपहर में जो भोग वगैरह आप बनाएंगे वो भगवान को ज़रूर लगाइएगा। अब इसके बाद शाम की पूजा कब होगी, इसके बाद आप अपना भगवान जी को चढ़ाने के लिए खाना पीना सब बनाएंगे और इसके बाद जो पूजन होगा वो प्रदोष काल से शुरू होगा, रात्रि के चार पहर तक चलेगा। सो पहले पहर की पूजा जो है वो प्रदोष काल के अंदर ही की जाएगी। तो मैं रात्रि के चार पहर का पूजन हमें किस विधि से करना है और क्या-क्या क्रियाएं हैं जो हमें पूरी करनी है, इसकी वीडियो मैं सेपरेट अलग से बना दूंगी, क्योंकि अगर इस वीडियो में सब <laughs> डालूंगी तो बड़ी भसंट टाइप की मच जाएगी, तो वो मैं नहीं चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ आप लोग सेपरेटली धीरे-धीरे सारी चीज़ों को समझें। मेरे पास कुछ लोगों का कमेंट है, मैं इस वीडियो में कुछ कमेंट भी डिस्कस कर देती हूँ कि दीदी हम जैसे रात्रि के चार पहर का पूजन करेंगे तो क्या हमें अलग-अलग शिवलिंग का निर्माण करना होगा? नहीं जी, आप जिस शिवलिंग का निर्माण सुबह में करेंगे, आप दिन के चार पहर की पूजा उनसे करेंगे और रात्रि के भी चार पहर की पूजा उन्हीं शिवलिंग के साथ करेंगे। अलग-अलग पूजा के लिए अलग-अलग शिवलिंग के निर्माण की स्थापना की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक ही बार करनी है। बहुत सारे लोगों ने कहा कि दीदी क्या हम इस दिन शिवलिंग ले सकते हैं? आप शिवलिंग साल के बारह महीने में कभी भी ले सकते हैं। यहाँ तक कि कहा गया है शास्त्रों अनुसार कि शिवलिंग आप पितर पक्ष में भी ला सकते हैं। शिवलिंग को घर लाने में, स्थापना करने में, पूजा करने में किसी भी शुभ मुहूर्त की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में माता लक्ष्मी श्री हरि विष्णु सदैव निवास करें तो एक चीज़ ज़रूर करें कि शिवलिंग का पूजन प्रदोष काल में अवश्य करें। सूर्य अस्त होने के बाद जो डेढ़ घंटे का समय होता है उसे प्रदोष काल कहा जाता है। सो इनकी पूजा अगर आप प्रदोष काल में करते हैं श्री हरि विष्णु का ध्यान करते हुए, तो आपके घर में श्री हरि विष्णु का विराजमान हमेशा रहता है, साथ ही माता लक्ष्मी का भी विराजमान रहता है। कभी भी घर में शिवलिंग अकेले ना रखें। अगर शिवलिंग रखें तो उनका जो नाग है, जिसे हम वासुकी कहते हैं, वो नाग रखें, ठीक है, नंदी जी रखें, माँ गौरी और श्री गणेश का विग्रह जरूर साथ में रखें। कहने का मतलब कंप्लीट शिव परिवार ज़रूर रखें। जैसे कि आपने हमारे घर में देखा होगा, क्योंकि मेरे तो गुरु भी शिव हैं और इष्ट भी भगवान शिव ही हैं, तो आप जो है इस तरीके से जब भी शिव परिवार रखें, खाली शिवलिंग की स्थापना ना करें। शिवलिंग किसको किस तरीके से रखने चाहिए, इस पर डिटेल वीडियो अपलोड है। मेरे पास बहुत सारे लोग कमेंट आए थे, दीदी हम ऐसे शिवलिंग रख सकते हैं, पारद की शिवलिंग रख सकते हैं। पारद के शिवलिंग हर व्यक्ति को शूट नहीं करते हैं। राशि अनुसार शिवलिंग कैसे रखना है वो मैंने वीडियो में बताया, आप उनको रखें। और मैं आपको बताऊं, सबसे बेस्ट है कि आप पत्थर की शिला रखें, ये सबसे बेस्ट होती है। कभी आपके ग्रह का उतार चढ़ाव अगर हो भी रहा होता है तो उसका प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ता है। तो दोस्तों आशा करती हूँ कि शिवरात्रि पर हमें सुबह में पूजन कैसे करना है ये आपको जो है वो आइडिया लग गया होगा। और पूजन सामग्री में क्या-क्या चाहिए, बहुत महत्वपूर्ण पंचोपचार में जो लगता है, बेलपत्र, आक, धतूरा, मदार, भांग, इस तरीके की चीज़ें आपको दुकानों पर मिल जाएंगी इस दिन, तो आप घर में लाके ज़रूर रखें। बाकायदा कि अगर आप लोग चाहते हैं कि शिवरात्रि की पूजन सामग्री की लिस्ट मैं अलग से बनाऊं तो मुझे इसी वीडियो में कमेंट करिएगा, मैं अलग से लिस्ट बनाकर एक वीडियो बना दूंगी और मैं आपको बता दूंगी कि कितनी कितनी सामग्री हमें किस किस मात्रा में चाहिए, क्या महत्वपूर्ण है और क्या महत्वपूर्ण नहीं है, किसके होने ना होने से पूजा में क्या फ़र्क पड़ेगा। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को चाहिए तो मुझे कॉमेंट ज़रूर करिएगा। मैं मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे एंड बाय बाय।